नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। मोदी सरकार का बड़ा कदम, देश में आज से लागू हो सकता है सीएए। मोदी सरकार आज रात तक जारी करेगी नोटिफिकेशन, विपक्ष में पसरा मातम। पीएम मोदी का दिल्ली एनसीआर को बड़ा तोहफा, द्वारका एक्सप्रेसवे का किया उद्घाटन। रोड शो में गूंजा जय श्री राम और मोदी मोदी का नारा, विपक्ष पर पीएम ने किया कड़ा प्रहार। चुनावी बॉन्ड मामले में सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, एसबीआई को कल शाम तक देना होगा ब्यौरा, चुनाव आयोग को 15 मार्च तक डेटा पब्लिश करने का आदेश। संदेशखाली मामले पर ममता सरकार को सुप्रीम झटका, याचिका हुई खारिज। सुप्रीम कोर्ट ने मामले में हस्तक्षेप करने से किया इनकार, सीबीआई ही करेगी मामले की जांच। BJP कांग्रेस की आज सीईसी बैठक, लोकसभा चुनाव के लिए बाकी प्रत्याशियों पर मंथन, कांग्रेस BJP जारी कर सकती है दूसरी लिस्ट। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात मोदी सरकार के बड़े और ऐतिहासिक कदम की। चुनाव की तारीखों का ऐलान कुछ ही दिनों में हो सकता है। ऐसे में मोदी सरकार देश में नागरिकता संशोधन कानून लागू करने जा रही है। खबरों के मुताबिक आज रात तक मोदी सरकार की तरफ से इसका नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। इसके बाद आज से ही देश भर में नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए लागू हो जाएगा। दरअसल सीएए संसद से पारित हुए करीब पांच साल बीत चुके हैं। अब मोदी सरकार लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले सीएए को देश में लागू करने जा रही है, जिसका ऐलान अमित शाह पहले ही कर चुके हैं। सीएए को लेकर नोटिफिकेशन जारी हो सकता है, विपक्ष अब क्या करेगा?
देखिए, विपक्ष के पास तो सिर पीटने के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं है। आपकी वजह से ही विलंब हुआ। अभी आप छाती पीटेंगे, कहेंगे कि भाई चुनाव को देखते हुए, भाई चुनाव को देखते हुए ही ऐसे कदम उठाए जाते हैं। जब कानून पास हुआ था, यही विपक्षी पार्टियां, यही कांग्रेस, यही वामपंथी मुस्लिम संगठनों के साथ मिलके, पीएफआई जो बैंड ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ मिलकर आपने इसे रुकवाने की कोशिश की। सब कुछ आपने ही किया। आपने भारतीय जनता पार्टी को मौका दिया कि इसकी टाइमिंग वो अपने हिसाब से तय कर सके।
तो आज 12 बजे के बाद से जैसी जानकारी आ रही है, देश भर में सीए कानून लागू हो जाएगा। ये आप ये समझिए कि ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी अपने विपक्षी दलों से इस चुनाव के मद्देनजर काफी आगे चल रही है। सीए और भी जीत को इंश्योर करेगा। असम, बिहार, बंगाल, दिल्ली, कई सारे ऐसे राज्य हैं जहां इसका रियल सेंस में इंपैक्ट देखने को मिलेगा। और एबव ऑल विरोध प्रदर्शन अगर शुरू होते हैं तो भगवान बचाए देश के विपक्ष को। ये देश बिल्कुल एक वन साइडेड इलेक्शंस देखेगा। बहुत सही टाइम पे अमित शाह, प्रधानमंत्री मोदी ने सीए को नोटिफाई करने का फैसला लिया है। इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता।
बिल्कुल। अब बात पीएम मोदी के विकास पथ की। पीएम मोदी ने आज दिल्ली एनसीआर को बड़ी सौगात दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के गुरुग्राम में देश के पहले एलिवेटेड द्वारका एक्सप्रेसवे का लोकार्पण किया। साथ ही 144 सड़क परियोजनाओं का लोकार्पण एवं शिलान्यास किया। आज पीएम मोदी ने एक रोड शो भी किया। इस दौरान सड़क पर एक तरफ लोग पीएम मोदी के दीदार को बेताब नजर आए, तो वहीं पीएम मोदी ने हाथ हिलाकर वहां आए लोगों का अभिवादन भी किया। रोड शो के दौरान जय श्री राम और मोदी मोदी के जमकर नारे लगे। पीएम मोदी ने इस एक्सप्रेसवे का निर्माण करने वाले कुछ वर्करों से भी मुलाकात की। साथ ही जनसभा को संबोधित कर विपक्ष पर कड़ा प्रहार किया। पीएम ने कहा, घमंडिया गठबंधन की नींद खराब हो गई है, उनको समझ ही नहीं आ रहा कि इतनी तेजी से भी काम हो सकता है क्या। वो कह रहे हैं कि चुनाव की वजह से मोदी काम कर रहा है, लेकिन 10 सालों में ना जाने कितने चुनाव चले गए, लेकिन इनके चश्मे का नंबर नहीं बदला, वो अभी भी नेगेटिव है। पीएम ने यह भी कहा कि कांग्रेस के लोग चुनावी घोषणाएं करके घोंसले में घुस गए। हमारी सरकार जिस योजना का शिलान्यास करती है उसका लोकार्पण भी करती है। वाकई में पीएम मोदी जिसका ऐलान करते हैं उसे पूरा भी करते हैं।
आज केजरीवाल मुझे तो आज दिन भर नजर नहीं आया मीडिया के ऊपर, आज सिर पीट रहा होगा अपना, क्योंकि आप देखिए ये जो एलिवेटेड रोड है ये पहला है ऐसा अपने आप में। ये गुड़गांव से द्वारका और अलग-अलग इलाके को जोड़ेगा आगे भी। क्या ट्रैफिक है, आप शाम में अगर ऑफिस आवर्स में या पीक आवर्स में दिल्ली से गुड़गांव जाएं या गुड़गांव से वापस दिल्ली आए, आपको लगेगा कि भाई कहां किस ट्रैफिक में फंस गए हैं। इस एलिवेटेड रोड से बिल्कुल ही यातायात जो है बिल्कुल आसान हो जाएगा। जो लोग गुजरेंगे, और रोज लाखों गाड़ियां गुजरती है उस पे, वो कहेंगे भाई मोदी ही है जिस ऐसा काम कर सकता है। कई सारे जगहों पे ओवरब्रिज दिल्ली सरकार भी बना रही है। हमारे खुद के इलाके में आनंद विहार से आगे जो ओवरब्रिज बन रहा है, पता नहीं कब से बनता चला आ रहा है, वो कभी ठीक ही नहीं होता। चार किलोमीटर लोग परेशान हो जाते हैं। छोटी छोटी चीजें, जैसे आप निजामुद्दीन से मेरठ की तरफ निकलेंगे, ऐसा कोई शख्स नहीं होगा कि आप परिवार के साथ गुजर रहे हैं और अचानक टॉपिक डिस्कशन का ये हो जाता है कि मोदी सरकार ही ऐसा बना सकती है। तो ये जो है कि प्रधानमंत्री मोदी अपने काम से लोगों के दिमाग में एक नैरेटिव क्रिएट करने में कामयाबी उन्होंने हासिल की है कि ये लोग काम करने में बड़े तेज हैं और बाकी लोग भाषण देने में आगे हैं।
बिल्कुल। अगली खबर में बात चुनावी बॉन्ड को लेकर सुप्रीम कोर्ट में हुई आज की अहम सुनवाई की। चुनावी बॉन्ड मामले में सुप्रीम कोर्ट में और मोहलत मांगने गई एसबीआई को तगड़ा झटका लगा। एसबीआई ने चुनावी बॉन्ड की डिटेल्स चुनाव आयोग को सौंपने के लिए अपनी अपील में सुप्रीम कोर्ट से 30 जून तक की मोहलत मांगी थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई की याचिका खारिज करते हुए बारह मार्च तक ब्यौरा देने के निर्देश दिए हैं। साथ ही ईसी को पंद्रह मार्च तक ये ब्यौरा पब्लिश करने के निर्देश दिए गए। हालांकि एसबीआई की तरफ से कहा गया कि चुनावी चंदे की जानकारी को कोड किया गया है, इसे डिकोड करने में वक्त लगेगा। एसबीआई ने गोपनीयता का भी हवाला दिया। हालांकि कोर्ट ने किसी भी तर्क को स्वीकार करने से साफ-साफ इनकार कर दिया। आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, राहुल गांधी कह रहे हैं कि अब सबसे बड़ा घोटाला सामने आएगा।
It seems Rahul Gandhi is living in La La land. वो कहते हैं ना, वो कहावत है कि नौ सौ चूहे खा के बिल्ली चली हज को। एक हजार करोड़ कांग्रेस पार्टी भी ली है इस बॉन्ड से। हिम्मत है तो आपको घोषणा कर देनी चाहिए कि हम ये पैसा वापस कर रहे हैं। करोगे वापस? वापस करोगे? नहीं करोगे? ये क्या है, लोग परेशान हो रहे हैं। मैं देख रहा बहुत कि बहुत बड़ा बवाल नहीं, फैसला बिल्कुल सही है, फैसला बिल्कुल सही है कि इलेक्शंस की फंडिंग कहां से हो रही है, पॉलिटिकल पार्टीज को कौन पैसा दे रहा है, चंदा दे रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जानना। लेकिन कौन किसको आप आकर के ट्वीट कर देने से पाप से मुक्ति मिल जाएगी? भाई सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ मर्यादाएं लांघी है। सुप्रीम कोर्ट को यह भी बताना चाहिए कि पहले के सिस्टम से Electoral Bonds फिर भी बेहतर था।
हिंदुस्तान में चुनाव पॉलिटिकल पार्टीज ब्लैक मनी से चलती है, ये चिंता थी तो आपने इसको एक कदम आगे बढ़ाया। सारे लोग पैसे खाए इसमें, आम आदमी पार्टी भी, टीएमसी भी, कांग्रेस भी, BJP भी। हां, ये कहना पड़ेगा। आ, आप ये समझिए, डीएमके, वाईएसआरसीपी, कोई पार्टी बची हुई नहीं, दूध की धुली हुई नहीं है। लेकिन है क्या कि ये अभी अचानक से ये जो है वो कह रहे हैं कि भाई मोदी सरकार के बारे में मालूम चलेगा कि ये चलेगा। भाई कांग्रेस पार्टी की भी सरकार चल रही थी पिछले पाँच साल में। आपने मध्य प्रदेश में भी कुछ समय के लिए सरकार चलाया, राजस्थान में आप सरकार चला रहे थे, आप छत्तीसगढ़ में सरकार चला रहे थे, कर्नाटक में आपकी सरकार चल रही थी। भाई चल रही थी या नहीं चल रही थी? महाराष्ट्र में एमवीए चल रहा था, पंजाब में आपकी सरकार चल रही थी, तो आपको एक हजार करोड़ रुपया आया, वो ब्लैकमेलिंग का है। वो तमाम दलील। दिक्कत क्या है, राहुल गांधी फूहड़ व्यक्ति है, उनको ये समझ में नहीं आता है कि किस चीज पे अटैक करना है और कौन सा जो है आप गोबर जो है उछालोगे जो आपके सीधे चेहरे पे चिपकने वाला है। ये बेकार का डिबेट है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला सही है, देश की जनता का ये अधिकार है ये जानना कि ये पॉलिटिकल पार्टीज पैसे कहां से लाते हैं। अगर गलत तरीके से लाते हैं तो उसके लिए उनको दंडित भी करना देश की जनता का अधिकार है। लेकिन दिक्कत क्या है, इस हमांग में सारे लोग नंगे हैं।
बिल्कुल। अगली खबर में बात संदेशखाली मामले में ममता सरकार को लगे बड़े झटके की। संदेशखाली मामले में पश्चिम बंगाल सरकार को सुप्रीम कोर्ट से आज बड़ा झटका लगा। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई जांच के आदेश में दखल देने से इनकार कर दिया है। ममता सरकार की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया, मतलब अब सीबीआई ही इस पूरे मामले की जांच करेगी। साथ ही पश्चिम बंगाल सरकार की याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ममता सरकार को फटकार भी लगाई और कहा कि सात फरवरी को एफआईआर दर्ज होने के बाद भी आरोपी को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया था। ममता सरकार क्यों परेशान है कि सीबीआई से जांच चल रही है?
भाई अगर ये चला जाएगा जेल, ममता बनर्जी ये दो डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर क्या करेंगी? आप ये समझिए कि क्या होगा फिर। नॉर्थ बंगाल के अंदर पिछली बार एक भी सीट नहीं जीत सकी, वो BJP का गढ़ बना हुआ है। फिर जो सेंट्रल बंगाल है, जो पश्चिम बंगाल बांग्लादेश से भी जुड़ा हुआ है, जो इधर भी जुड़ा हुआ है, मुस्लिम बहुल इलाका है, वहां से आप सीटें जीतती हो।
फिर जो उड़ीसा और झारखंड से सटा हुआ इलाका है वहां भारतीय जनता पार्टी जीतती है। आपकी ज्यादातर सीटें जो आती है कलकत्ता, नॉर्थ चौबीस परगना, साउथ चौबीस परगना और वो जो मुर्शिदाबाद, दिनाजपुर, उस तरह के इलाकों से। इधर जो दो डिस्ट्रिक्ट है, दस सीटें हैं, वहां अगर ये गुंडे मवाली नहीं रहेंगे तो बूथ कौन लूटेगा? एक सवाल सुप्रीम कोर्ट ने पूछा, वहीं पे केस का निपटारा हो गया कि भाई आपने पचपन दिनों तक इसे गिरफ्तार क्यों नहीं किया? भाई कैसे करेगी, अपने पैर पे कुल्हाड़ी क्यों मारेगी? ऑलरेडी बहुत सारे नेता चले गए हैं जेल के अंदर। तमाम वो जो मैनेजर्स हैं जो पोलिंग बूथ में अपना दबदबा रखते हैं, गुंडे मवाली किस्म के लोग, उसके खिलाफ ममता बनर्जी ने अगर एक्शन लेना शुरू कर दिया तब तो ये सब भाग जाएंगे। तो ममता बनर्जी या कोई लोग इस तरह से तो कोर्ट में बोल नहीं सकता। तो अब सीबीआई के हाथ में मामला गया है, ईडी पीछे पीछे आ रही है। कुछ दिनों के बाद जब चुनाव शुरू होंगे मालूम चलेगा कि ये जो शाहजहां शेख जो है, शाहजहां तो दिल्ली का राजा था ना, दिल्ली सल्तनत, तो दिल्ली में ही उसको जगह मिलनी चाहिए, तिहाड़ लाना चाहिए इसको और तिहाड़ में ही कुछ सालों तक इसे रखना चाहिए। तब ममता बनर्जी को समझ में आएगा कि ये इस तरह की राजनीति कैसे नुकसानदेह होती है।
जी, आखिरी खबरों में बात लोकसभा चुनाव से जुड़ी। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस लोकसभा चुनाव के लिए दूसरी लिस्ट के उम्मीदवारों पर विचार करने के लिए अपनी अपनी केंद्रीय चुनाव समितियों की बैठक कर रही है। दोनों ही बैठकें आज शाम छह बजे से शुरू हुई। बैठक में BJP अपने एक सौ पचास सीटों पर उम्मीदवार तय करेगी, तो कांग्रेस सीईसी की बैठक में दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, बिहार और असम सहित अलग अलग राज्यों के लिए उम्मीदवार तय किए जाएंगे। मंथन के बाद किसी भी वक्त उम्मीदवारों की अगली सूची सामने आ सकती है। तो वहीं कल ही ममता बनर्जी ने अपने सारे प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया था। क्या कुछ चल रहा है मीटिंग में?
देखिए, मीटिंग दो जगहों पे हो रही है, इंपॉर्टेंट दोनों ही नेशनल पार्टी में, कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी में बड़े बड़े लीडर्स जो है वो चक्कर काट रहे हैं कि मुझे टिकट मिल जाए, मुझे टिकट मिल जाए, मुझे टिकट मिल जाए। सस्पेंस बना हुआ है, बड़े बड़े दिग्गज जो हैं उनका जो हार्ट बीट जो है वो बढ़ा हुआ है। और एक कांग्रेस पार्टी की मीटिंग है जहां तमाम बड़े लीडर कह रहे हैं कि हमें टिकट नहीं मिले, हमें टिकट नहीं मिले, हमें टिकट नहीं मिले, हमें नहीं लड़ना है। तो ये दो फर्क आप समझ लीजिए। वहां नाराज हो रहे हैं राहुल गांधी कि बड़े बड़े लोग चुनाव क्यों नहीं लड़ रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने मना कर दिया, गहलोत ने मना कर दिया, पायलट ने मना कर दिया। और इस मीटिंग में यही तय होना है कांग्रेस की मीटिंग में कि बड़े बड़े लोगों का नाम आप डालिए और उनको बाध्य कीजिए कि वो चुनाव लड़े। तो एक खबर वहां से आएगी।
और दूसरी खबर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कि किस किस बड़े लोगों की जो है वो टिकट कटने वाली है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें, सर्वे का रिपोर्ट, बाकायदा डाटा, बहुत सारी चीज़ें दिखाए, वो तय किया जा रहा है कि उसके आधार पे जो है किसको रखा जाए, किसको बाहर रखा जाए, किसको टिकट दिया जाए। तो ये इंटरेस्टिंग है। लेकिन ममता बनर्जी ने कल capital TV के शुरुआत से ही, जब से ये इंडी गठबंधन तथाकथित बना था, हम लोग लगातार इस बात को कहते आ रहे थे कि गठबंधन इम्पॉसिबल है, ममता बनर्जी इन लोगों के साथ कभी लड़ ही नहीं सकती। ममता बनर्जी ने हमारे लोगों के तमाम एनालिसिस को बिल्कुल सच साबित किया है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।